हेलो एवरीवन, मैं रविंदर दिल्ली से आप सबका अपने चैनल पे वेलकम करती हूँ। और आज की इस वीडियो में Petunia से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस का आंसर करूँगी और मैं ये बताऊँगी कि आपको जो Petunia के सीड्स हैं वो नेक्स्ट सीज़न के लिए कैसे save करने हैं। क्योंकि जब मैंने पिछली वीडियो डाली थी आ, उसमें एक कमेंट आया था कि मैम हमें बताइए कि Petunia के सीड्स जो हैं उनको कैसे कलेक्ट करना है। तो आज मैं वो शेयर करूँगी आपके साथ। देखिए, एक तो Petunia की अच्छी ग्रोथ के लिए जैसे मैं पहले भी बताती हूँ कि हमेशा एक तो पानी देख के डालें, उसमें मिट्टी सूखी हो तभी डालें। ओवर वाटरिंग से जो पौधा है वो ख़राब हो जाता है। दूसरा, हमें ना डेड हेडिंग करते रहना चाहिए। ऐसे जो भी स्पेंट फ्लावर्स होते हैं ना, उनको ऐसे प्लग करके हटा देना चाहिए पौधे से। पर अगर आप सीड्स बनाना मतलब चाहते हैं कि हमारा पौधा कुछ सीड भी बना दे, तो आपको क्या करना है कि कुछ प्ला जिनमें आप देखेंगे कि नीचे सीड पॉट देखिए ऐसे ना, आ, मैं दिखाती हूँ किसी जो जैसे कुछ ये वाला फ्लावर है ना, ये अभी स्पेंट हुआ है। कुछ फ्लावर्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा ड्राई हो चुके होते हैं, मैं दिखाती हूँ एक मिनट। मेरे इस वाले पोट में देखिए बहुत ज़्यादा ड्राई हो चुके हैं ना, ये अभी स्पेंट नहीं हुए, दो तीन दिन इनको हो चुके हैं स्पेंड हुए। तो इस फ्लावर को जब आप हटाओगे ना तो इसके नीचे आपको ये एक, ये देखिए, ये ऐसे ना पोट सा मिलेगा जिसके अंदर सीड्स होते हैं। तो यहीं से हमें पता चलता है कि सीड पोट, देखिए अब इसमें छोटा था, ठीक है, इसके जो सीड्स होंगे ना वो हेल्दी नहीं होंगे। जूम करके दिखाती हूँ, इसके सीड्स ना हेल्दी नहीं होंगे। और एक मैंने यहाँ से हटाया, ये देखिए इसका जो सीड पोट है कितना हेल्दी है। इसमें जो सीड्स बनेंगे ना वो बहुत हेल्दी और अच्छे होंगे। और आने वाले टाइम में जब हम नेक्स्ट सीज़न में इसमें से सीड्स ग्रो करेंगे ना इसके सीड लेकर, तो वो बहुत अच्छे से ग्रो होंगे। तो ऐसे आपको सीड पोट जो है वो अपने प्लांट पे छोड़ने होंगे अगर आप सीड कलेक्ट करना चाहते हैं। नॉर्मली हम सारे ऐसे सीड्स को हटा देते हैं, सॉरी स्पेंट फ्लावर्स को हटा देते हैं कि हमारे प्लांट पे ज़्यादा फ्लावरिंग हो, ज़्यादा बर्डिंग हो, क्योंकि अगर हम ये स्पेंट फ्लावर्स नहीं हटाते हैं ना तो हमारा जो पौधा है वो सीड प्रोड्यूस करने में लग जाता है और अपनी एनर्जी को सारा उधर यूज़ करता है। अब जैसे ये सीड पोट बन रहा है ना, तो इसमें पौधे की काफ़ी ज़्यादा जो एनर्जी है वो यूज़ हो रही है, तो वो जो कलियाँ कम बनाता है और साथ में फूल भी कम खिलते हैं जब वो सीड बनाने लगता है पौधा। तो हमें क्या कि अगर सीड कलेक्शन करनी है ना तो ये जो टाइम है ना वो बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल सही टाइम है, क्योंकि इस टाइम पे पौधा एकदम अच्छी हेल्थ में है, फ्लावर्स अच्छे भर के खिल रहे हैं। आप एक दो सीड पोट छोड़ दीजिए पौधे पे ताकि सीड बन जाए, बाकी आप सारे पिंच कर दीजिए। अब जैसे मैं एक ये छोड़ रही हूँ, बाकी मैं सारे जो है भी जितने भी स्पेंट फ्लावर है ना उन सबको ऐसे मैं हटा दूंगी, सिर्फ एक सीड पोट में ये वाला छोड़ दूंगी अगर मुझे सीड्स चाहिए। अब जैसे ये ऊपर भी है तो इसको मैं हटा दूंगी, एक मैंने हटा दिया, एक मैंने छोड़ दिया, ठीक है। आपको ऐसे सारे नहीं रखने हैं, एक दो सीड पोट छोड़ दीजिए, बहुत है, क्योंकि एक सीड पोट में ही हमें इतने ज़्यादा सीड मिलते हैं कि उससे हम चाहें तो सौ से ज़्यादा पौधे बना सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, जब ये सीड पोट मिच्योर हो जाते हैं ना तब आपको इस, इनको ना पेड़ से अलग करना है, मतलब प्लांट से अलग करना है। अब ये देखिए मेरे इस पे ना दो सीड पोट जो है वो डेवलप हो रहे हैं, देखिए ठीक है, ये दो सीड पोट जो ये कच्चे हैं अभी, इन, इनको अगर आप तोड़ लेंगे ना तो आपको जो सीड है वो नहीं मिलेंगे। इस पर तीन है, तीन भी क्या चार है, तो मैं ज़्यादा नहीं रखूँगी, हटा दूँगी, बाकी सिर्फ दो छोड़ दूँगी, बाकी मैं हटा दूँगी। अब सीड पोट को कब कलेक्ट करना है वो मैं बताती हूँ आपको। ये सीड पोट जो है वो हरे हैं, देखो हरे हैं ना, तो इनको आपको कलेक्ट नहीं करना, आपको किनको कलेक्ट करना है वो देखिए नीचे जो ये सीड पोट है ना, ये बिल्कुल सही है कलेक्ट करने के लिए। अब मैं दिखाती हूँ कि इसको कलेक्ट करके इसमें से सीड कैसे लेने हैं। ये देखिए सूख चुका है ना ये, तो अब हम इसे प्लग करेंगे और अब मैं आपको दिखाती हूँ। एक मिनट, मुझे ना कैमरा पकड़ना है एक हाथ से, कहीं वाइट सरफेस पे मैं आपको सीड्स दिखाती हूँ इसके। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, इसको ना थोड़ा सा ऐसे दबाएंगे, दिख रहे हैं आपको ये छोटे छोटे से जो सीड्स बाहर आए हैं ना, ऐसे हल्का हल्का ऐसे घुमाते जाएंगे और ये छोटे छोटे से जो सीड्स हैं पूरे चिपचिपे हो गए मेरे हाथ भी ना इनके साथ, पता नहीं क्या शहद सा लगा होता है क्या, बहुत मीठ चिपचिपे से होते हैं Petunia के वो। ये देखिए पत्तों पे भी सीड्स चिपक गए। जो ये सीड्स है ना, ये Petunia के सीड है, देखिए कितने ज़्यादा हैं एक पोट में। अभी मैंने पूरा उसको वो किया नहीं है और ये देखिए वो चिपचिपा सा है ना, उसके सारे पत्तों पे भी चिपक गया सीड, और अभी मैंने इसको खोला भी नहीं है पूरा। तो ये बहुत बारीक होते हैं सीड। तो इन सीड्स से आप जो है वो नेक्स्ट सीज़न जो है Petunia ग्रो कर सकते हैं। सितंबर एंड में लगा दीजिए, बहुत अच्छे आपको प्लांट जो है Petunia के मिल जाएंगे। देखिए एक पोट से हमें कितने ज़्यादा सीड मिले हैं। तो ये बिल्कुल सही तरीका है सीड पोट को डेवलप करने का और उसके बाद सीड पोट को कलेक्ट करने का। अगर आप ऐसे कच्चा सीड पोट ले लोगे ना, जैसे मैं दिखाती हूँ आपको ये वाला सीड पोट, इससे आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। ये अभी पूरी तरह से बीज जो है वो बने नहीं है इसके अंदर, तो ऐसा नहीं कलेक्ट करना, जो सूख जाता है, ऐसे ब्राउन हो जाता है, उसको लेना है आपको। पूरे हाथ गंदे हो गए मेरे, चिप चिप हो गए। तो इस बार उसके बाद क्या करना है, जब ये बीज हमें कलेक्ट हो जाएंगे ना, तो उसके बाद आपको इनको एक टिश्यू पेपर में लपेट के ना किसी सूखी जगह पे रखना है, जहाँ पे बिल्कुल नमी या मॉइस्चर ना हो, क्योंकि अगर मॉइस्चर रहेगा ना तो ये सीड ख़राब हो जाएंगे आपके। नेक्स्ट सीड सीज़न जब आप इन सीड्स को ग्रो करोगे ना, जर्मिनेशन आपको इतनी अच्छी नहीं मिलेगी। तो पेपर में लपेट के अखबार भी ले सकते हैं, टिश्यू भी ले सकते हैं, कोई सिंपल वाइट पेपर कॉपी का भी ले सकते हैं, बट पेपर में लपेट के ऊपर आप मेंशन ज़रूर कर दें, टैग लगा दें कि ये कौन से कलर का Petunia के सीड है। तो उसके बाद आप इनको नेक्स्ट सीज़न में ग्रो कीजिएगा। तो बस आज की वीडियो में मैं सिर्फ ये Petunia ही शेयर करने वाली थी कि कैसे सीड कलेक्शन करनी है, और उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे से आ, समझ में भी आया होगा और आपको ये वीडियो भी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिएगा, अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।